दोस्तों आज मैं आपके साथ 10 ऐसे रीजन से अर करने वाला हूँ जिसके वाई से आपका computer system slow हो जा रहा है तो दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं Reason No.1 अगर आपका computer system शुरूआत से ही slow है मतलब जब आप दुकान से खरीद के लाए है तब ही से slow है तो आपके hardware में problem है मतलब आपका hard disk जो है वो इतना speed RAM को data भेज नहीं पा रहा है जितना speed वो demand कर रहा है तो इसका solution यह है कि आपका hard disk को हटा के आपको DVD drive में लगाना होगा और एक SSD आपके hard drive के जगा लगाना होगा और उस SSD में ही आपका operating system को load करना होगा दोस्तों आप reason number two reason number two यह है कि आपका computer system काफी ज़्यादा गरम हो जा रहा है मतलब आपका processor आपका जितना task है computer system का उतना संभाल नहीं पा रहा है मतलब processor में कुछ hardware का दिक्कत है तो आप किसी technician का help ले अब reason number three reason number three यह है कि आपके RAM में कुछ गड़बड है मतलब अगर आपका computer अभी दुकान से आया है और अभी slow होने लगा है मतलब hardware में ही ज्यादा तर problem निकलती है इसलिए RAM को, hard disk को, processor को थोड़ा अच्छे से चेक करवाए किसी experienced technician से reason number four reason number four यह है कि आपका computer system बहुत की कम reboot होता है यानि कि restart होता है मतलब आप constantly अपने computer system को use करते है लेकिन जब आप नहीं use करते हैं तब आप slip mode में डाल देते हैं इसलिए आपका computer system reboot नहीं हो रहा है अगर आपका computer system reboot होता है तो उसका files फिर rearrange होंगे उसका system फिर अच्छे से चलेगा और थोड़ा fast भी हो जाएगा यह भी आप try कर सकते है Reason number 5 Reason number 5 यह है कि आपके computer system के background में बहुत ही ज़्यादा services चल रहे है मतलब जो आप programs इंस्टल करते हैं जैसे Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro, After Effects यह सब इंस्टल करते हैं तो यह सब क्या करते हैं बेक्राउड में अपना services चलाते रहते हैं उस program को support करने के लिए वो सकता है कि काफी ज़्यादा ऐसे programs run हो रहे हैं इसलिए आपका computer system slow हो जा रहा है अब Reason number 6 Reason number 6 यह है कि आपका बहुत सारा temporary files हो गया है अपने hard disk में temporary files वो files होता है जो application को support करने के लिए काम आते हैं मतलब अगर आप एक heavy application run कर रहे हैं बार बार run कर रहे हैं उसे चालू बंद चालू बंद कर रहे हैं तो क्या होता है कि जल्दी उस application को load करने के लिए आपका operating system अपना एक तरीका निकालता है तो आपका operating system क्या करता है कि उस files जिस files को आपका वो programs repeatedly use कर रहे हैं उस files को temporary zone में रख देता है मतलब उसको access करने में ज्यादा time नहीं लगेगी लेकिन अगर ऐसा temporary files बहुत ज्यादा हो गया तो आपके computer system को program execute करने में देल लग सकते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा file हो में एक file को ढूमना ज्यादा time लगेगा आपके operating system के लिए reason number 7 reason number 7 यह है कि आपका hard disk काफी भर चुका है अपने गले तक भर चुका है और इतना भर चुका है कि आपका computer system को उसको manage करने के लिए बहुत ही ज्यादा energy खर्च करना पड़ रहा है इसलिए वो ज्यादा slow perform कर रहा है तो इसका solution यह है कि आप अपने hard disk को थोड़ा खाली कर दीजे किसी और external hard disk में आप उस data को move कर दीजे backup कर लीजे और delete कर दीजे अपने internal hard disk से अगर यह सातों problem में से आपका कोई भी problem नहीं है तो आपका शायद आठवा problem हो सकता है reason number 8 reason number 8 यह है कि आपके computer में virus हो सकते है virus से बचने का simple तरीका है antivirus कोई अच्छा वाला ले आए और आप virus से अच्छे तरह से बच सकते है मैं recommend करता हूँ हमेशा bit defender क्योंकि वो मैं personally use करता हूँ अपने PC पर अब reason number 9 reason number 9 यह है कि आपके computer में malware भी हो सकते है internet में आपको बहुत सारे malware removal टूल मिल जाएंगे किसी को भी use कर लीजे और next reason यह है कि आपका windows सायद latest version नहीं है updated नहीं है इसलिए slow हो रहा है दोस्तों देखें windows एक ऐसा चीज है जो बार बार update होना जरूरी है क्योंकि windows इतना बड़ा software है और उसे इतने सारे लोग मिल कर बनाते हैं कि उसमें एक problem आना बहुत ही आम बात है तो company क्या करते हैं updates के माध्यम से वो सारे problems को fix करते हैं इसलिए आपको एक मौका देना चाहिए company को आपके problems को fix करने के लिए तो अगर आपके software में कोई ऐसा problem होगा तो आपके Windows के updates से solve हो जाएगा और आपका PC वापस अच्छे से perform करना चालू कर देगा अब दोस्तों एक bonus reason bonus reason यह है कि आपका जो driver है वो काफी outdated हो चुके हैं जो outdated drivers होते हैं वो generally बहुत ही slow perform करते हैं और उनका efficiency उतना ज्यादा नहीं होता है हर दिन नए नए डिफरेंट डिफरेंट अल्गोरिथम्स निकलते हैं वो drivers को चलाने के लिए और इसलिए मैं recommend करता हूँ कि आप अपने driver भी update कर दीजे ताकि आप problem free tension free रह सकें दोस्तों ये था कुछ reasons जिसके वज़े से आपका computer slow हो रहा है अब दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो एक like कर दीजे दोस्तों के साथ share कीजिए जो ये problem phase कर रहे हैं और ऐसे technical related mobile और computer technology related videos देखने के लिए इस चैनल को subscribe करके bell icon को दवा दीजे ताकि आप कोई भी नए वीडियो मिस ना कर सकें दोस्तों मिलते हैं आप नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई जै हिंद वन्दे मात्रम